आज के वीडियो का टॉपिक है automatically create onboarding Zoom meetings for new employees. सिखाऊंगा आप लोगों को कि कैसे आप अपने न्यू एम्प्लॉइज के लिए, उनकी Onboarding के लिए ऑटोमेटिकली मीटिंग क्रिएट करवा सकते हैं और उस मीटिंग का link and details automatically as a email share कर सकते हैं उनके Gmail अकाउंट पे। ओके, सो इसके लिए हम एक Automation सेट करेंगे Airtable, Zoom और Gmail के बीच में। Then क्या होगा, जब भी हम जाके हमारे Airtable के अंदर डिटेल्स ऐड करेंगे तो ऑटोमेटिकली डिटेल्स में क्या ऐड करेंगे, एम्प्लॉय का नाम, ईमेल एड्रेस वगैरह वगैरह। तो जिस दिन, जितने बजे, जितनी तारीख को हमने डिटेल्स ऐड करी है Airtable में, उस दिन के 24 घंटे बाद, एक दिन बाद एक मीटिंग स्केड्यूल हो जाएगी ऑटोमेटिकली Zoom के अंदर, है ना, क्रिएट हो जाएगी मीटिंग। Then automatically उस मीटिंग से रिलेटेड डिटेल्स उस एम्प्लॉय को जिसकी डिटेल्स हमने Airtable में ऐड किए हैं उस एम्प्लॉय को शेयर हो जाएंगी एज अ मेल। ओके, जिसमें सारी डिटेल दूंगी, कितने बजे मीटिंग है, उसका ज्वाइन यूआरएल वगैरह वगैरह। तो ये Automation कैसे सेट करना है ये मैं बताऊंगा, पूरी प्रोसेस स्टेप बाय स्टेप अभी अपनी स्क्रीन पर। ओके, सबसे पहले आपको अपने ब्राउजर में टाइप करना है P A B B L Y Pabbly dot com. सामने आ जाएगी ऑफिशियल वेबसाइट। Then आपको क्लिक करना है साइन अप फ्री पे अपना अकाउंट फ्री में बनाने के लिए। मैं ऑलरेडी अपना फ्री अकाउंट बना चुका हूँ, that's why मैं क्लिक करूँगा साइन इन पे। फर्स्ट ऑप्शन आएगा Pabbly Connect का, क्लिक करूंगा एक्सेस नाउ पर। एक्सेस नाउ पे क्लिक करने के बाद ओपन हो जाएगा Pabbly Connect का डैशबोर्ड। डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा, क्रिएट वर्कफ्लो पे क्लिक करेंगे हमारे सामने। Then ये हमसे मांगेगा नाम, क्या नाम देना चाहते हैं आप अपने वर्कफ्लो को। तो मैं एक सिंपल सा नाम दे देता हूँ, Airtable to Zoom to Gmail. Okay, मैंने एक सिंपल सा नाम दिया है, आप चाहें तो कुछ और नाम दे सकते हैं। एक बात बता देता हूँ, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक मिल जाएगा जो कि होगा इसी वर्कफ्लो का। आपको जाना है, उस लिंक पे क्लिक करना है और आप भी मेरा बनाया ये सेम वर्कफ्लो यूज़ कर पाओगे अपने अकाउंट में, वो भी एकदम फ्री में। ओके, सो वर्कफ्लो को नाम दिया, मेरे सामने दो विंडोज़ आ गई, ट्रिगर और एक्शन की, दोनों ही काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है इंटीग्रेशन में। Trigger means when this happens, जब भी ऐसा हो, एक्शन मीन्स do this, ऐसा कर दो। टॉपिक क्या है मेरा, मैं चाहता हूँ कि मैं अपने Airtable की इस टेबल में जब भी किसी न्यू एम्प्लॉय का नेम, ईमेल एड्रेस वगैरह वगैरह ऐड करूँ तो ऑटोमेटिकली जिस डेट और जिस टाइम पे मैंने यहाँ पे डेटा ऐड किया है उस डेट और उस टाइम से एक दिन बाद एक मीटिंग ऑटोमेटिकली क्रिएट हो जाए मेरे Zoom के अकाउंट में। Then automatically जो एम्प्लॉय का ईमेल एड्रेस मैंने यहाँ पे ऐड किया उस ईमेल एड्रेस पे एक ईमेल सेंड हो जाए, जिस ईमेल के अंदर उस मीटिंग से रिलेटेड डिटेल्स हो कि ये मीटिंग का नाम ये है और इसका ज्वाइन यूआरएल ये है, ये इतने बजे होने वाली है, जिससे कि जो एम्प्लॉय मैंने अभी अभी हायर किया है उसकी मैं onboarding meeting ले सकूं, उससे वहाँ पे मीटिंग कर सकूं। ओके, है ना। तो ऑटोमेटिकली ये प्रोसेस मैं चाहता हूँ हो, सिर्फ मेरा काम कितना रहे कि मैं यहाँ पे आके एक न्यू रो ऐड करूँ जिसमें एम्प्लॉय का डेटा हो, बाकी की जो पूरी प्रोसेस है वो ऑटोमेटिकली हो। तो ऐसा Automation हम सेट कर सकते हैं। ऐसा करने के लिए हमें फर्स्ट एप्लीकेशन में सबसे पहले चूज़ करना होगा Airtable को।
सर्च किया, चूज़ कर लिया airtable को। देन उसके बाद ट्रिगर इवेंट में हम चूज़ करेंगे न्यू रिकॉर्ड को। ओके, देन यहाँ पे कनेक्ट का ऑप्शन आएगा, क्लिक करेंगे कनेक्ट पे कनेक्शन के लिए। देन ऐड न्यू कनेक्शंस पे एक न्यू कनेक्शन के लिए चाहिए टोकन, टोकन हमें मिल जाएगा airtable से। तो ये है मेरा airtable का अकाउंट। यहाँ पे प्रोफाइल आइकन पे मैं क्लिक करूँगा, देन नीचे अकाउंट का ऑप्शन आएगा तो मैं क्लिक करूँगा अकाउंट पे। अकाउंट पे क्लिक करने के बाद मेरे सामने एक न्यू पेज ओपन हो जाएगा। ओके, सो जैसा कि आप लोग देख रहे हैं लोड हो रहा है, एक से दो सेकंड के अंदर ये लोड हो जाएगा। ओके, सो ये लोड हो गया है दो से तीन सेकंड में। एक्चुअली मेरा इंटरनेट थोड़ा सा प्रॉब्लम कर रहा था, दैट्स वाई टाइम लगा। तो नीचे स्क्रॉल किया तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं की मुझे दिख रही है, तो इस पर क्लिक करके मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ, वापस आता हूँ Pabbly Connect पर यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ। देन सिंपली क्लिक करूँगा सेव पे, तो मेरा जो कनेक्शन है वो सक्सेसफुली हो जाएगा airtable के साथ। जैसा कि आप लोग देख रहे हैं मेरा airtable कनेक्टेड है Pabbly Connect से। कनेक्ट होने के बाद ये मुझसे पूछ रहा है कि सर किस बेस के अंदर आपकी वो टेबल मौजूद है जिसमें आप चाहते हैं कि डेटा ऐड करें तो zoom में मीटिंग क्रिएट हो जाए, साथ ही साथ ईमेल एड्रेस पे जो ईमेल एड्रेस आपने airtable में ऐड किया उस ईमेल एड्रेस पे एक मेल भी सेंड हो जाए। तो यहाँ से मैं बेस सेलेक्ट कर लूँगा, मैं आपको दिखा देता हूँ मेरे बेस का नाम है एम्प्लॉय डिटेल्स। तो यहाँ पे मैं आऊँगा और चूज़ कर लूँगा एम्प्लॉय डिटेल्स नाम का मेरा बेस। तो ये रहा एम्प्लॉय डिटेल्स नाम का बेस, चूज़ कर लिया है। देन इसके अंदर जो टेबल है उसका नाम है टेबल वन, और कोई दूसरी टेबल नहीं है, that's why by default select हो जाएगी क्योंकि कोई दूसरा ऑप्शन ही नहीं है। एंड ट्रिगर फील्ड यहाँ पे जैसा कि आप लोग देख रहे हैं क्रिएट करके रखी है मैंने पहले से, ये वाली होती है ट्रिगर फील्ड क्रिएटेड वाली। तो इसको हम यहाँ पे जाके जो है एडिट फील्ड पे क्लिक करते हैं। उसके बाद यहाँ से हमको चूज़ करना होता है क्रिएटेड टाइम, ओके, और जस्ट सेव पे यहाँ से फॉर्मेट चूज़ करके क्लिक कर देना होता है। ओके, तो जैसे ही हम सेव पे क्लिक करते हैं तो ये क्रिएटेड फील्ड जो है सेट हो जाती है, हमारी क्रिएट हो जाती है। तो आपको ये करना कंपलसरी है, है ना, तभी ये ट्रिगर फील्ड यहाँ पे सिलेक्ट होगी। ठीक है, नीचे इंस्ट्रक्शंस भी दिए हुए हैं, कहीं पे अगर आप अटकें तो इसको पढ़ लीजिएगा, नो प्रॉब्लम। ठीक है, चलिए अब मैं क्लिक करता हूँ सेवन सेंड टेस्ट रिक्वेस्ट पे। तो जैसे ही मैं सेवन सेंड टेस्ट रिक्वेस्ट पे क्लिक करूँगा, मेरी इस airtable की ये जो डिटेल्स है मेरे सामने, जैसा कि आप देख रहे हैं जो न्यू रो में मैंने डेटा ऐड किया है, ये डेटा Pabbly Connect के पास रिसीव हो जाएगा। चलिए क्लिक किया मैंने save and send test request पे, सक्सेसफुली रिस्पॉन्स रिसीव्ड हो गया है मेरे पास। ओके, तो यहाँ पे आप लोग देख पा रहे हैं जो मैंने नाम ऐड किया था employee demo employee, member ID है ना, ईमेल एड्रेस, डिपार्टमेंट और field created date and time. Okay, so successfully यहाँ पे सारा डेटा रिसीव कर लिया है Pabbly Connect ने। इसका मतलब ये है कि कनेक्शन एकदम परफेक्टली वर्क कर रहा है airtable और Pabbly Connect के बीच का। अब जब भी हम हमारे airtable की इस टेबल में एक न्यू रो के अंदर कोई डेटा ऐड करेंगे तो इसी तरह से मात्र 10 मिनट में, जैसा कि यहाँ पे लिखा हुआ है एवरी 10 मिनट्स में ये वर्क करेगा, है ना। एक 10 मिनट में अगर आपने मान लीजिए 100 लोगों का डेटा ऐड कर दिया तो उन 100 लोगों का डेटा Pabbly Connect के पास 10 मिनट बाद आएगा, जैसे कि ये एक पर्सन का डेटा आ गया है। ओके, सो इतना Automation हमने सेट कर दिया है। अभी आगे अब हम क्या चाहते हैं, मैं चाहता हूँ कि ये इन डिटेल्स में से कुछ डिटेल्स की हेल्प से एक zoom Meeting क्रिएट हो जाए मेरे zoom के अकाउंट में। लेकिन ये जो डेट और टाइम है, इस डेट और टाइम के एक दिन बाद वो मीटिंग क्रिएट हो, है ना। तो उसके लिए हमें क्या करना होगा, सबसे पहले तो इस डेट और टाइम का एक दिन बाद का डेट हमें चाहिए होगा, क्योंकि हम आज नहीं करने वाले मीटिंग, एक दिन बाद करने वाले हैं, है ना। और साथ ही साथ इसका फॉर्मेट भी हमें जो है चेंज करना होगा। क्यों करना होगा मैं आपको अभी बताता हूँ। आपको जस्ट क्लिक करना होगा प्लस बटन पे और एक्शन स्टेप ऐड करनी होगी। हमें क्या करवाना है, zoom में मीटिंग क्रिएट करवाना है। तो हम यहाँ पे चूज़ कर लेंगे zoom को। तो zoom सेलेक्ट हो गया जैसा कि आप देख रहे हैं। देन एक्शन इवेंट पे आएंगे और हम चूज़ करेंगे क्रिएट अ मीटिंग को, क्योंकि हम मीटिंग क्रिएट करवाने वाले हैं। देन क्लिक करेंगे कनेक्ट पे कनेक्शन के लिए, उसके बाद ऐड न्यू कनेक्शंस पे, then connect with Zoom पे। देन ये हमसे एक्सेस मांगेगा अगर हमारा अकाउंट जो है पहले से लॉगिन नहीं होगा तो। तो जैसा कि आप देख रहे हैं मेरा अकाउंट ऑलरेडी लॉगिन है, दैट्स वाई मैंने सक्सेसफुली तुरंत इंस्टेंटली कनेक्शन बना लिया। आप भी कनेक्शन से पहले मेक श्योर कीजिएगा कि आपका zoom का जो अकाउंट हो वो लॉगिन हो। तो जैसे कि आप देख रहे हैं मेरा zoom कनेक्टेड है Pabbly Connect से। कनेक्ट होने के बाद ये मुझसे बोल रहा है कि सर टॉपिक बताइए, किस नाम से आप मीटिंग क्रिएट करना चाहते हैं। देन यहाँ पे आप देख पा रहे हैं स्टार्ट टाइम, ओके। तो यहाँ पे हमें स्टार्ट टाइम जो है देना होगा और यहाँ पे नीचे साफ साफ दिया हुआ है कि format should be in Y Y M M D D T H H M M S S format, means year month date T hours minutes seconds वाले फॉर्मेट में इन्हें जो है चाहिए डेट और टाइम, ओके। तो यहाँ पे हमें जो डेट और टाइम मिला है एकदम परफेक्ट यही फॉर्मेट में मिला है, जैसे कि आप लोग देख पा रहे हैं, है ना। Y Y M M D D T H H M M S S एकदम परफेक्ट फॉर्मेट में मिला है, जिस फॉर्मेट में उन्हें डेट और टाइम चाहिए। लेकिन हमें क्या करना है, हमें एक दिन बाद मीटिंग करवानी है इस टेबल के अंदर रो ऐड करने के, ओके। तो एक दिन बाद मीटिंग ऐड करवाने के लिए हम क्या करेंगे, ऊपर आएंगे और बीच में प्लस बटन पे क्लिक करेंगे और एक्शन स्टेप ऐड करेंगे एंड Pabbly Connect के ग्रेट फीचर का यूज़ करेंगे जिसका नाम है डेट टाइम फॉर्मेटर। देन हम क्या करेंगे, इस जो हमें डेट मिली है airtable के द्वारा, इस इस डेट के अंदर एक दिन प्लस कर देंगे, ओके। तो एक्शन इवेंट पे आऊँगा और यहाँ पे मैं चूज़ करूँगा ऐड एंड सब्सट्रैक्ट टाइम को। उसके बाद मैं क्लिक करूँगा कनेक्ट पे। देन यहाँ पे मैं डेट एंटर करूँगा, जिस भी डेट का मुझे, जिस भी डेट के अंदर मुझे जो है टाइम को ऐड करवाना है, ओके। सो ये डेट मुझे ऊपर मिल गई है, जैसा कि आप लोग देख रहे हैं क्रिएटेड टाइम वाली। तो इस डेट को मैं इस ब्लैंक फील्ड में ऐड कर दूंगा। ऐड करने के लिए मैं एक टेक्निक का यूज़ करूंगा जिसको हम कहते हैं मैपिंग। मैपिंग में हम हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन का डेटा एक्शन एप्लीकेशन में बहुत ही ईजीली ऐड कर सकते हैं। कैसे कर सकते हैं मैं आपको अभी करके दिखाता हूँ। आपको जस्ट क्लिक करना होता है ब्लैंक फील्ड पे, नीचे ऑप्शन आता है आपकी ट्रिगर एप्लीकेशन का, क्लिक कीजिए उसके ऊपर, सारा डेटा ओपन हो गया। यहाँ पे आपको फाइंड करना है जो डेट है उसको, तो ये रहा हमारा क्रिएटेड टाइम, क्लिक करके ऐड कर देना। ये जो प्रोसेस मैंने अभी करी इसी को मैपिंग कहते हैं। जितनी ईजी और सिंपल है उतनी इंपॉर्टेंट है। क्यों है? क्योंकि नेक्स्ट टाइम जब ये प्रोसेस, जब ये ऑटोमेशन सेट हो जाएगा तो हम क्या करेंगे, हम जाएंगे हमारी टेबल में कोई न्यू एम्प्लॉय हायर होगा तो उसका नाम, ईमेल एड्रेस वगैरह वगैरह ऐड करेंगे जैसे ही, तो ऑटोमेटिकली क्या होगा, उसकी डिटेल्स जो है यहाँ पे मैंने जैसे ही क्लिक किया ये जो है क्रिएट हो गया, इसको मैं डिलीट कर देता हूँ पहले, ओके, है ना। तो क्या होगा, जैसे ही मैं यहाँ पे डिटेल्स ऐड करूँगा तो ऑटोमेटिकली जो डिटेल्स मैं ऐड करूँगा वो सेम टाइम पे तो करूँगा नहीं है, मैंने 5:45 पे की है तो वो डिफरेंट टाइम होगा और डेट होगी, है ना। तो डिफरेंट टाइम और डेट के अकॉर्डिंग जो डेट और टाइम आएगा वो यहाँ पे ऑटोमेटिकली ऐड हो जाएगा, जो मैंने इसीलिए होगा क्योंकि मैंने ये वाला डेट और टाइम अभी मैप किया। तो मैप करने से ऑटोमेटिकली डेटा ऐड हो जाता है, दैट्स वाई हमें मैप करना इंपॉर्टेंट है। देन एक्सप्रेशन में हमें क्या करवाना है, हमें एक दिन बाद की डेट चाहिए, तो नीचे से मैं यहाँ पे जो है ये वाला कॉपी कर लूँगा, माइनस वन डे वाला, ओके, सबसे पहले, ठीक है। तो इसको कॉपी किया, यहाँ पे पेस्ट कर दिया, देन माइनस की जगह मैं यहाँ पे लिख दूंगा प्लस, क्योंकि मुझे एक दिन ऐड करना है डेट के अंदर, ठीक है। तो मैंने लिख दिया यहाँ पे successfully plus one day, okay. Then यहाँ पे टू फॉर्मेट, किस फॉर्मेट में हमें डेट और टाइम चाहिए, ओके, सो हमें वही सेम फॉर्मेट में डेट और टाइम चाहिए, D D M M O sorry Y Y M M D D T H H M M, ये वाला, ओके। सो मैंने यहाँ पे आके सक्सेसफुली ये वाला फॉर्मेट है ना नीचे जिसमें हमें चाहिए Y Y M M D D T H H Z, okay. So ये वाला फॉर्मेट हम यहाँ से चूज़ कर लेंगे, है ना। आऊँगा यहाँ पे, कहाँ है वो फॉर्मेट, ये रहा जेड, ये लिखा हुआ है इसके आगे टी भी है, ओके। सो इसको मैंने चूज़ कर लिया। देन फ्रॉम फॉर्मेट, किस फॉर्मेट में हम, किस फॉर्मेट से हमें डेट और टाइम मिला है, तो ये भी वही फॉर्मेट है, है ना, टी जेड वाला, तो इसको यहाँ पे वही सेम फॉर्मेट चूज़ कर लूँगा, ओके। सो ये रहा Y Y M M D D, ठीक है। देन क्लिक करूँगा सेवन सेंड टेस्ट रिक्वेस्ट पे, तो मुझे एक दिन बाद का डेट और टाइम मिल जाएगा सक्सेसफुली। जैसा कि आप लोग देख रहे हैं आज फोर्टीन्थ ऑफ दिसंबर है, तो मुझे फिफ्टींथ ऑफ दिसंबर की डेट और टाइम मुझे यहाँ पे सक्सेसफुली मिल गया है। इसका मतलब ये है कि एकदम परफेक्टली हमने डेट और टाइम यहाँ पे निकाल लिया है सक्सेसफुली, है ना। अब आ जाता हूँ नीचे और यहाँ पे नीचे स्क्रॉल करके मैं क्या करवाना चाहता हूँ, मैं मीटिंग क्रिएट करवाना चाहता हूँ इस डेट और टाइम को। लेकिन उससे पहले आपके मन में क्वेश्चन आ रहा होगा कि यहाँ पे जो टाइम और जो डेट तो मैच हो रही है, लेकिन जो टाइम है वो मैच नहीं हो रहा जो हमने airtable में ऐड किया था, ओके। सो आप लोग देख पा रहे होंगे यहाँ पे जो हमने airtable में टाइम ऐड किया था, जिस वक्त हमने यहाँ पे रो ऐड की थी, तो उस वक्त टाइम हो रहा था five forty five P M. Date तो सेम है लेकिन यहाँ पे टाइमिंग मैच नहीं हो रही है, ओके, है ना। एक दिन बाद की डेट एकदम परफेक्ट है, है ना, फोर्टीन्थ ऑफ दिसंबर, तो ये फिफ्टींथ ऑफ दिसंबर, लेकिन टाइम जो यहाँ पे है वो होना चाहिए था Five forty four P M है ना। लेकिन यहाँ पे कुछ और टाइम है। तो ये टाइम ऐसा क्यों बता रहा है? ये इसीलिए बता रहा है क्योंकि airtable से जो हमें डेटा रिसीव हुआ था उसमें जो टाइमिंग्स हमें मिली थी वो यूटीसी फॉर्मेट में मिली थी, और हमारा जो टाइमिंग है वो है IST format, means Indian standard time format में। ओके, तो हम क्या करेंगे जब इस टाइम को कन्वर्ट कर लेंगे दूसरे फॉर्मेट में, हमारे टाइम जोन जो हमारा टाइम जोन है IST means Asia Kolkata वाला, तो उसके अंदर हमें जो हमारी सेम डेट और टाइम है वो मिल जाएगी। चलिए अभी करके देख लेते हैं। प्लस बटन पे क्लिक करता हूँ, एक्शन स्टेप ऐड करता हूँ और यहाँ पे मैं दोबारा चूज़ करूँगा डेट टाइम फॉर्मेटर को, लेकिन इस बार एक्शन इवेंट में चूज़ करूँगा हमारा फॉर्मेट टाइम जोन ओनली, क्योंकि मुझे टाइम जोन चेंज करना है। ये मुझे मिला है यूटीसी फॉर्मेट में टाइम जोन, लेकिन मुझे चाहिए आईएसटी फॉर्मेट में। तो कनेक्ट पे क्लिक करूँगा, देन यहाँ पे वो डेट मैप कर दूंगा, जिस भी डेट का मुझे टाइम जोन चेंज करवाना है, तो ये रहा। ओके, देन उसके बाद फ्रॉम फॉर्मेट में जो है यही रहने दूंगा क्योंकि इसी फॉर्मेट में है date. Then from time zone, okay, तो यहाँ पे हमें चूज़ करना है यूटीसी, जैसे कि मैंने बताया यूटीसी फॉर्मेट में हमें मिला है। देन टू टाइम जोन के अंदर हमें चूज़ करना है कोलकाता, एशिया कोलकाता, तो ये मैंने चूज़ कर लिया। देन क्लिक करूँगा सेव एंड सेंड टेस्ट रिक्वेस्ट पे, तो सक्सेसफुली मेरे सामने रिस्पॉन्स रिसीव्ड हो जाएगा, जैसा कि आप लोग देख रहे हैं 545 यहाँ पे टाइमिंग हमारे सामने, 17 मीन्स हमारा जो 12 आवर्स के फॉर्मेट में आ जाएंगे तो ये 545 हो जाएगा। ओके, है ना। तो एकदम परफेक्टली हमें डेट और टाइम हमारे टाइम जोन के अंदर मिल गया है। अब कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब हम सक्सेसफुली मीटिंग क्रिएट करवा सकते हैं हमारे zoom में, क्योंकि हमारे पास स्टार्ट टाइम भी आ गया है। ओके, तो यहाँ पे आ जाता हूँ नीचे और एक बार रिफ्रेश करूंगा अपने zoom को, कनेक्टेड पे क्लिक करके जस्ट सेव पे क्लिक कर दूंगा, क्योंकि अभी हमने ऊपर एक स्टेप ऐड की है, दैट्स वाई रिफ्रेश करना ज़रूरी है। तो अब सबसे पहले तो हमें टॉपिक देना होगा, तो यहाँ पे मैं टॉपिक दे देता हूँ मैनुअली onboarding न्यू एम्प्लॉय, या फिर इसको कर देता हूँ new employee onboarding meeting. Okay, simple इसको मैंने कर दिया। तो हर बार हर एम्प्लॉय के लिए यही सेम नाम रहेगा, है ना, मीटिंग का, new employee onboarding meeting. Okay, तो मैंने इसको यहाँ पे मैनुअली लिख दिया है। देन टाइप आपको यहाँ पे जो रखना है, इंस्टेंट मीटिंग रखनी है, स्केड्यूल मीटिंग रखनी है, तो मुझे मीटिंग स्केड्यूल करनी है, एक दिन बाद रखनी है। ओके, सो यहाँ पे आ जाऊंगा स्टार्ट टाइम, तो यहाँ पे अब मुझे स्टार्ट टाइम ऐड करना है जो कि मैंने अभी अभी निकाला है अपने लास्ट वाले डेट टाइम फॉर्मेटर से, है ना। तो ये रहा स्टार्ट टाइम। लेकिन नीचे जैसा कि आप लोग देख रहे हैं, enter start time to set time is GMT, the format should be Y Y, इस फॉर्मेट में जो है डेट और टाइम होना चाहिए। तो यहाँ पे हम आ जाते हैं और डेट और टाइम हमारा जो है वो हम यहाँ पे मैप कर देते हैं। तो ये रहा मेरा डेट और टाइम इसी फॉर्मेट में जिस फॉर्मेट में इनको चाहिए। देन नीचे आ जाऊंगा ड्यूरेशन पे, तो ड्यूरेशन मुझे एक घंटे का मीटिंग रखना है ज़्यादा से ज़्यादा, तो मैं यहाँ पे मिनट्स के अंदर लिख दूंगा सिक्सटी। ओके, है ना, तो सिक्सटी लिख दिया मीन्स वन आवर। ओके, अगर टू आवर्स के लिए मुझे मीटिंग रखना होती तो मैं यहाँ पे वन ट्वेंटी कर देता, ठीक है।
टाइम जोन, पासवर्ड, एजेंडा अगर आप यहाँ पे लिखना चाहते हैं तो लिख सकते हैं, स्किप करना चाहें तो स्किप कर सकते हैं। मैं तीनों को स्किप कर रहा हूँ। क्लिक करूँगा सेवन साइन टेस्ट रिक्वेस्ट पर तो सक्सेसफुली मेरी zoom की meetings में एक न्यू मीटिंग क्रिएट हो जाएगी जिसका नाम होगा न्यू Onboarding, जो मैंने नाम दिया है यहाँ पे new employee onboarding meeting. Okay, चलिए क्लिक किया मैंने save and sign test request पे। अब हम चल के चेक करते हैं हमारे zoom के अंदर, है ना, तो रिस्पॉन्स सक्सेसफुली रिसीव्ड हो गया है जैसा कि आप लोग देख रहे हैं। चल के चेक करते हैं zoom के अंदर कोई मीटिंग क्रिएट हुई कि नहीं। रिफ्रेश कर लेता हूँ एक बार अपनी meetings के पेज को। तो रिफ्रेश करने के बाद जैसा कि आप लोग देख रहे हैं सक्सेसफुली 5:45 पीएम से लेके 6:45 पीएम तक एक मीटिंग स्केड्यूल हो गई है कल के दिन, टुमारो, क्योंकि मैंने आज के दिन 5:45 पे यहाँ पे डेटा ऐड किया था। दैट्स वाई एक दिन बाद यहाँ पे जो है 5:45 पीएम पे एक घंटे की एक मीटिंग क्रिएट हो गई है जिसका नाम है न्यू एम्प्लॉय onboarding meeting. एकदम परफेक्टली यहाँ पे zoom में मीटिंग क्रिएट हो गई है, मीन्स zoom का कनेक्शन भी परफेक्टली वर्क कर रहा है। तो अभी तक हमने इतना Automation ऐड कर दिया है कि जब भी हम यहाँ पे कोई न्यूरो ऐड करेंगे तो जितनी भी डेट और टाइम को वो न्यूरो ऐड करेंगे ऑटोमेटिकली उतनी तारीख को उतने बजे के एक दिन जो है नेट एक दिन बाद 24 आवर्स के बाद यहाँ पे एक मीटिंग जो है क्रिएट हो, एक मीटिंग स्केड्यूल हो जाएगी। मीटिंग तो जो है इंस्टेंटली क्रिएट होगी, लेकिन जो उसका टाइमिंग होगा मीटिंग स्टार्ट होने का वो एक दिन बाद का होगा, जैसे कि इसका ये कल होने वाली है मीटिंग, ओके, है ना। तो सक्सेसफुली इतना Automation हमने अभी तक सेट कर दिया। अब आगे और मैं क्या चाहता हूँ, मैं चाहता हूँ कि जिसके लिए मैंने ये मीटिंग क्रिएट की है, जिसका मैंने ईमेल एड्रेस यहाँ पे ऐड किया है, उसको उसके Gmail अकाउंट पे एक ईमेल चला जाए कि आपकी कल मीटिंग है, एक्सेट्रा एक्सेट्रा, ज्वाइन यूआरएल ये रहा, मीटिंग का नाम यही है, ओके। सो इस तरह का एक जो है ईमेल सेंड हो जाए। तो ऐसा करवाने के लिए मैं आऊँगा लास्ट एप्लीकेशन में, सबसे पहले चूज़ कर लूँगा किसको, Gmail को, ओके। सर्च किया, चूज़ कर लिया मैंने Gmail को, क्योंकि मैं Gmail के थ्रू ईमेल सेंड करना चाहता हूँ। एंड एक्शन इवेंट में चूज़ करूँगा सेंड ईमेल को, क्लिक करूँगा कनेक्ट पे, देन एड न्यू कनेक्शंस पे, देन कनेक्ट विद Gmail पे, देन अपना Gmail अकाउंट चूज़ कर लूँगा जिस Gmail अकाउंट से मैं ईमेल सेंड करने वाला हूँ। नीचे स्क्रॉल करके कंटिन्यू पे क्लिक करूंगा। Don't worry, Pabbly Connect is hundred percent safe. Authorization successful हो गया है, जैसा कि आप देख रहे हैं कनेक्टेड है मेरा Gmail Pabbly Connect से। कनेक्ट होने के बाद सबसे फर्स्ट फील्ड आई है रेसिपिएंट ईमेल एड्रेस की, तो यहाँ पे ईमेल एड्रेस ऐड कर देना है हमें हमारे किसका, एम्प्लॉय का, न्यू एम्प्लॉय का, जिसको भी हम मीटिंग के बारे में नॉलेज दे रहे हैं ईमेल सेंड करके, तो उसका ईमेल एड्रेस यहाँ पे मैं मैप कर देता हूँ। ओके, सो ईमेल एड्रेस मुझे कहाँ से मिलेगा, airtable से मिल जाएगा। क्लिक करूँगा airtable पे, ये रहा ईमेल एड्रेस, क्लिक करके मैप कर दिया। Simple C C B C C को स्किप करते हुए सेंडर नेम, कंपनी के नाम दे देता हूँ। सेंडर नेम में आप जो भी सेंडर नेम देना चाहते हैं दे सकते हैं। ईमेल सब्जेक्ट में दे देता हूँ मीटिंग अपडेट, ओके, आप चाहें तो कुछ और दे सकते हैं, ठीक है। रिप्लाई टू को स्किप करूंगा। ईमेल कंटेंट टाइप प्लेन रखना चाहता हूँ, आप एच टी एम एल भी रख सकते हैं। अब आ जाता हूँ ईमेल कंटेंट पे, तो यहाँ पे मुझे ईमेल कंटेंट ऐड करना है, किस तरह का मैं ईमेल सेंड करना चाहता हूँ, ओके।
ओके, तो जैसा कि आप लोग देख रहे हैं मैंने यहाँ पे मैनुअली एक सिंपल सा मैसेज टाइप कर दिया हेलो। हेलो के बाद मैंने कुछ ब्लैंक स्पेस रखा है। And this is to inform you that your tomorrow you have an onboarding session to attend on Zoom. Please be ready and join the meeting sharp at, उसके बाद भी ब्लैंक स्पेस रखा है। You can join the meeting through this link, उसके बाद ब्लैंक स्पेस रखा है, देन थैंक्स. तो ये पूरा डेटा जितना मैंने मैनुअली ऐड किया ये मेरे हर ईमेल में सेम रहेगा। और अब जो डेटा मैं मैप करूंगा वो चेंज होगा, है ना, जैसे कि मैं बता चुका हूँ आपको ऊपर ही मैपिंग के बारे में। तो हेलो के बाद मैं क्या करूँगा, नाम जो है मैप करूँगा किसका, एम्प्लॉय का, जिसको ईमेल सेंड हो रहा है। तो ये रहा उसका नाम, डेमो एम्प्लॉय, क्लिक करके मैप कर दिया। देन उसके बाद Zoom please be ready and join the meeting sharp at, तो यहाँ पे जो है टाइमिंग में मैप करूँगा सबसे पहले। ओके, सो टाइमिंग यहाँ पे मुझे नीचे आऊँगा, कहाँ से मिल जाएगी, अपने zoom से मिल जाएगी। एक बार नीचे आ जाता हूँ। Okay, start time created at, okay, और नीचे स्क्रॉल करता हूँ तो यहाँ पे भी हमें जो है उस फॉर्मेट में यूटीसी फॉर्मेट में डेटा मिलेगा। तो इससे अच्छा हमारा जो हमने डेट टाइम फॉर्मेटर से जो टाइम निकाला था वो क्लिक करके यहाँ मैप कर देता हूँ। ओके, तो sharp at this date and this time, okay, है ना। देन उसके बाद you can join the meeting through this link, okay, तो यहाँ पे मैं मैप कर देता हूँ ज्वाइनिंग लिंक। ओके, तो ये जो स्पेस है ये हटा देता हूँ। देन उसके बाद यहाँ पे मुझे zoom से मिल जाएगी ज्वाइन लिंक, zoom पे क्लिक करना है और यहाँ पे सर्च करना है ज्वाइन। ओके, तो ये आ गई ज्वाइन यूआरएल, क्लिक करके मैप कर दी, सिंपल। बस अब हमें कुछ नहीं करना है, है ना। यहाँ पे मैं इसको नीचे ले आता हूँ। अब हमें नीचे स्क्रॉल करके जस्ट क्लिक कर देना है सेवन सेंड टेस्ट रिक्वेस्ट पे। तो जैसे ही मैं सेवन सेंड पे क्लिक करूँगा, ये जो हमारा क्या नाम है इनका, डेमो एम्प्लॉय, इनको इनके इस ईमेल एड्रेस पे तुरंत एक मेल सेंड हो जाएगा। ओके, तो इनका जो Gmail अकाउंट है वो मैंने अपने पीसी में सक्सेसफुली ओपन करके रखा है। जैसा कि आप लोग देख रहे हैं, जो भी ईमेल्स हैं इनको मैं सबसे पहले तो आर्काइव कर देता हूं। तो यहाँ पे मैंने कर दिए हैं, है ना। तो यहाँ पे आप लोग देख पा रहे हैं Gmail अकाउंट ओपन है। आता हूँ और यहाँ पे क्लिक करता हूँ नीचे आके सेवन सेंड पे, देन आपको ले जाके चेक करवाऊंगा कि यहाँ पे जो है हमारे सामने मेल आता है या नहीं। चलिए चलते हैं Pabbly Connect पे और ये क्लिक किया मैंने save and send test request पे। सो सक्सेसफुली रिस्पॉन्स रिसीव्ड हो गया है। जैसे ही मैंने क्लिक किया सेव एंड सेंड टेस्ट रिक्वेस्ट पे, तुरंत एक ईमेल भी आ गया होगा। चल के चेक करते हैं। ये जैसा कि आप लोग देख रहे हैं यहाँ पे हमारे पास ईमेल आ गया है मैग्नेट ब्रेन्स के नाम से, जैसा कि मैंने सेंडर नेम दिया था, मीटिंग अपडेट जो कि मैंने सब्जेक्ट दिया था। देन आ जाता हूँ कंटेंट पे, hello demo employee, this is to inform you that tomorrow you have an onboarding session to attend on Zoom. Please be ready and join the meeting sharp at this date and time. You can join the meeting through this link. Okay, so इस लिंक पे क्लिक करेंगे तो सीधे मीटिंग पे पहुंच जाएंगे।
एकदम परफेक्ट ईमेल आया जैसा मैं चाह रहा था और इस ईमेल की प्रेजेंस बता रही है कि मेरा Automation सक्सेसफुली सेट हो गया है। जस्ट अब मुझे सेव पे क्लिक करना है और अब मुझे कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। ये पूरी प्रोसेस अब ऑटोमेटिकली होगी। क्या होगा ऑटोमेटिकली मैं बता देता हूँ आप लोगों को, है ना, इन सभी स्टेप्स को मिनिमाइज करके। अब जब भी हम हमारी Airtable की इस टेबल में एक न्यू रो में कोई डेटा ऐड करेंगे, किसी एम्प्लॉय का नाम, ईमेल एड्रेस वगैरह ऐड करेंगे, तो ऑटोमेटिकली उस एम्प्लॉय के लिए सबसे पहले तो एक मीटिंग क्रिएट हो जाएगी हमारे zoom में एक दिन बाद की, जो कि स्टार्ट होगी एक दिन बाद। मीटिंग तो क्रिएट हो जाएगी इंस्टेंटली, लेकिन जो स्टार्ट होगी, जो उसका स्केड्यूल टाइम होगा मीटिंग स्टार्ट होने का, वो तुरंत जिस जिस दिन और जिस तारीख को, जिस समय हमने यहाँ पे डेट और ये वगैरह डेटा जो ऐड किया है, इस डेटा के 24 घंटे बाद एक मीटिंग जो है वहाँ पे स्टार्ट होगी, है ना, क्रिएट हो जाएगी। और ऑटोमेटिकली जिसका भी ईमेल एड्रेस हमने इस टेबल में ऐड किया उस, उसको उसके Gmail अकाउंट पे एक इस तरह का ईमेल जो है सेंड हो जाएगा, जिसमें उस मीटिंग की लिंक होगी और डेट और टाइम होगा। ओके, तो इस तरह का Automation हमने सेट कर दिया और ये पूरी प्रोसेस ऑटोमेटिकली होगी और हर 10 मिनट में ये Automation रन करेगा, जैसा कि लिखा है एवरी 10 मिनट्स। अगर आप अभी अभी जैसे Automation हमने सेट कर दिया तो अभी 10 मिनट के अंदर अंदर हम यहाँ पे जैसे कि 10 लोगों के नाम, एड्रेस, ईमेल एड्रेस वगैरह ऐड कर देते हैं, तो उसके 10 मिनट बाद ऑटोमेटिकली 10 meetings क्रिएट हो जाएंगी, है ना। जितनी भी डेट और टाइम को हमने यहाँ पे डेटा ऐड किया उन डेट और टाइम से एक दिन बाद की, ओके, स्केड्यूल हो जाएंगी सारी meetings और यहाँ पे सेव हो जाएंगी। देन जिनका भी ईमेल एड्रेस हमने यहाँ पे ऐड किया उन सभी को एक एक ईमेल सेंड हो जाएगा उनकी मीटिंग से रिलेटेड, जैसे कि डेमो एम्प्लॉय को ये ईमेल सेंड हुआ है। तो ये पूरी प्रोसेस ऑटोमेटिकली होगी और जब तक ये वर्कफ्लो ऑन है ये Automation होता रहेगा। तो ना सिर्फ इन एप्लीकेशंस को Pabbly Connect की हेल्प से आप मल्टीपल एप्लीकेशंस को इंटीग्रेट कर सकते हो, ऑटोमेट कर सकते हो बिना किसी परेशानी के। जाते जाते एक बात फिर से बता देता हूँ, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक मिल जाएगा जो कि होगा इसी वर्कफ्लो का। आपको जाना है, उस लिंक पे क्लिक करना है और आप भी मेरा बनाया ये सेम वर्कफ्लो यूज़ कर पाओगे अपने अकाउंट में, वो भी एकदम फ्री में।
अगर आपको इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी डाउट आता है या फिर आपके कुछ क्वेश्चंस होते हैं या फिर आप मुझसे या मेरी टीम से बात करना चाहते हैं तो यहाँ दी गई लिंक पे, जैसा कि आप देख रहे हैं Pabbly फॉर्म का यहाँ पे लिंक दिया हुआ है, यहाँ पे आप अपने क्वेश्चंस, क्वेरीज जो भी आपको पूछना है वो आप पूछ सकते हैं। सेकंड थिंग, अगर आपको Pabbly Connect की प्राइस जाननी है तो इस लिंक पे जाके चेक कीजिए। और सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट, अगर ये वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करना मत भूलेगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना भी मत भूलिएगा। Thank you.